आज डिस्कस करेंगे piles या bawasir के बारे में। सो हेलो दोस्तों and welcome back to my channel Informatic Hub. आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी piles क्यों होता है, उसके causes क्या है, symptoms क्या है और treatment क्या है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। piles क्या होता है? साधारण भाषा में कहूँ तो टॉयलेट करते वक्त एनस में ब्लीडिंग और पेन होना piles या bawasir कहलाता है। आजकल ये डिसीज़ बहुत आम हो गई है। दोस्तों, piles दो तरह के होते हैं, एक एक्सटर्नल piles और इंटरनल piles. अब बात करते हैं symptoms क्या है। इंटरनल piles में पेशेंट को यूजुअली ब्लीडिंग होती है, कोई पेन या दर्द महसूस नहीं होता और कमज़ोरी लगती है। अगर इंटरनल पाइल ज़्यादा बढ़ जाता है तो मस्से भी फील होते हैं। एक्सटर्नल piles में मस्से तो महसूस होते ही है, इसके साथ साथ लैट्रिन करते वक्त बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। काफ़ी बार एक्सटर्नल piles का खून का क्लॉट बन जाता है, जिसकी वजह से बहुत सूजन आ जाती है और शदीद दर्द होता है। ये बिना लैट्रिन पास किए भी होता है। ये एक इमरजेंसी सिचुएशन होती है, तो आपने as soon as possible hospital जाना चाहिए। अब बात करते हैं causes के बारे में। piles होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि प्रोलॉन्ग सिटिंग टाइम। जो लोग आजकल ज़्यादा मोबाइल या न्यूज़पेपर टॉयलेट में बैठकर इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से piles होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Number two, strained bowel movement, यानी टॉयलेट करते वक्त ज़ोर लगाना। ये भी एक मेजर कॉज होता है piles या bawasir होने का, क्योंकि जब हम ज़ोर लगाते हैं तो लैट्रिन का रास्ता नीचे आ जाता है, जिसकी वजह से bawasir होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Number three, constipation due to poor diet. Constipation भी एक मेजर कॉज है bawasir का। आजकल डाइटरी प्रोडक्ट्स में लो फाइबर और हाई फैट होता है, जिससे piles के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा प्रेगनेंसी में काफ़ी महिलाओं में bawasir होता है, लेकिन ये इरिवर्सिबल होता है और दूसरा बढ़ती उम्र में होता है। अब बात करते हैं डायग्नोस के बारे में। इनमें से आपको कोई भी या सारे लक्षण नज़र आते हैं तो फ़ौरन डॉक्टर के पास जाए। डायग्नोस में अगर पेशेंट को पेन नहीं होता है, सिर्फ ब्लीडिंग होती है, तो एक टेस्ट होता है प्रोक्टोस्कोपी, जिससे इंटरनल piles को डिटेक्ट किया जाता है।
इसके बाद डॉक्टर आपको कुछ ब्लड टेस्ट करवाएंगे, जैसे सीबीसी या कंप्लीट ब्लड टेस्ट किया जाता है, जिसमें ये पता लगाया जाता है कि कहीं आपको खून की कमी तो नहीं है। इसके अलावा सिग्मोइडोस्कोपी भी की जाती है, जिसमें आपको लेट्रिन को निचला पार्ट देखा जाता है। और दूसरा होता है कोलोनोस्कोपी, जिसमें पूरा लार्ज इंटेस्टाइन का एरिया देखा जाता है। इसके अलावा स्टूल गुआइक टेस्ट भी किया जाता है, जिसमें आपके स्टूल के साथ आने वाला ब्लड की जांच की जाती है। अब बात कर लेते हैं कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला है कि अपनी डाइट में आपने फाइबर का इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा करना है, जैसे हरी सब्जियों का सेवन आपने ज़्यादा करना है, फल फ्रूट्स आपने ज़्यादा खाने हैं, बेकरी प्रोडक्ट्स से आपको दूर रहना है। इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा यानी तीन से चार लीटर पानी आपने दिन भर में पीना है। नंबर तीन है टॉयलेट करते वक्त ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना और ज़्यादा देर तक नहीं बैठना। अगर आपको काफ़ी दर्द हो रहा है तो पेन रिलीफ के लिए आप ओटीसी ऑइंटमेंट का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप गुनगुने पानी में सिट्स बाथ ले सकते हैं। सिट्स बाथ का मतलब होता है कि एक टब में गुनगुने पानी के अंदर आपने कुछ समय तक बैठना है, जिससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अब बात करते हैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में। अगर होम्योपैथिक मेडिसिन में मैं बात करूं तो इसमें कुछ दवाएं होती हैं, जैसे ऑसिक्यूलस, ऑलिव्स और तीसरी मेडिसिन है ग्रेफाइट्स। यूनानी मेडिसिन में इसके लिए बहुत अच्छा एक माजून होता है, जिसे माजून bawasir कहते हैं। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक तो आप करोगे ही। Thanks for watching.